अलो फ्रेंड्स प्रियंका के गार्डन में फिर से आपका स्वागत है तो दोस्तों ये मेरी वो सीड्लिंग ट्रे आप देख रहे हैं सामने ये पिटोनिया के सीड्लिंग ट्रे है और अब इनके प्लांट ऐसे हो गया है कि हमें इनको रिपॉर्ट करने की जुरूरत है तो द बता रही थी कि दर्वस दिन के लिए मैं जब बाहर चली गई थी तो ये सब फ्लांट खराब हो गया और वाटरिंग करी तो बहर बाहण होगा और फ्लांट पूरे नीचे की गिर गए और सड़ गए हैं तो जो कुछ फ्लांट बचे है वो मैं आपके सामने दिखा रही हू और उनको report कुछ तो मैंने कर भी दिए वो भी मैं आपको दिखाऊंगी और कुछ मैं कर रही हूं तो यह cherry anthis के plant हैं तो इसके इसकी मैंने thinning कर दी है और बहुत सारे plant मैंने report कर दी हैं यह यह sweet alaisam के plant है तो यह दीरे दीरे इतने बड़े हुए हैं और इनको भी मैं report करूंगे नहीं तो फिर यह इसमें से लेगी हो जाएंगे और पिटोनिया के में report करूंगी तो अभी पिटोनिया के में report करी रही थी तो मैं आपको यह दिखा दू कि इनको report करना कैसे एक plant में लगा दिया एक में लगा रही हूं तो मैं डारेक जिस पॉट में मुझे लगाने हैं मैं उसी में इनको लगाऊंगी तो मैं अपने जो सिड्लिंग को इस तरीके से पकड़ना है और ऐसे इसको खीच लेना है तो यह देखे इस तरीके से आपकी निकल आएंगा और छोटा सा हॉल कर आए मैंने इसमें और इसी में मैं इसको इस तरीके से लगा दूँगी और मैं इसे दो उंगलों के बीच में इसको रख कर इस तरीके से इसको हलका सा दबा दूँगी और मैं इसमें थोड़ा सा पानी दे दूँगी बहुत ज्यादा इसे पानी देने की ज़रुत नहीं है अल्रेडी मेरी मिटी थोड़ी सी मॉइस्टी है तो मैं इसमें इसे पा तो उसको तीन ही वाटरिंग की आउशकता है और कम से कम में से यह क्योंकि मेरा शेड़ी मदब यहां पर दूप कम ही आती है तो में इसे इसी जग़ा पर रखे रहने दूँगी यहां पर दूप आ रही है तो आप कम से कम उससे जब तक प्लांट इस टैबल नहीं हो जाए उ सारे में इनको भी रिपार्ट करोंगे रिपार्ट करने का सभी का सेम यही तरीका रहेगा यह देखिए मैंने इसमें जो है एन्वल क्राइज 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 क्रांट जो थे वो मैंने लगा दी ही यह चेरी अंतिस के प्लांट से सभी को मैंने शेड में ही रखा है क्यो और पैंजी के और गैंदे के बीज लगाना बतायते हैं यह वही सीदिंट ट्रेय हैं और यह देखिये स्प्राटिंग हो गई है कि अच्छे सर्वाटिंग हो रही है पैंजी में कुछ भी नहीं हुआ है पैंजी को वैसे भी टाइम लगता है तो थोड़ा हम वेट करेंगे और देखिए गेंदे में तो कितने सारे बीज निकल गए हैं देखिए दोनों कलर के गेंदा में निकल गए हैं तो दोस्तों आपको अपने प्लांट को इसी बेवी प् रिपार्ट करना और इससे आप रिपार्ट करेंगे तो आपका फ्लांट एससे पहली छोटे बड़ा रिपार्ट करें गए हैं इस नतलब होने पर प्रेपकर सकते हैं यह उसको आप शेड में रखें हैं मेरे जैहिंज भारत यादि हैं आपको मेरी वीडियो पसंद आरी है आप मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्रीब करें ओके फ्रेंज, बाई